महामारी के इस दौर में हर तरफ त्राहिमाम मचा हुआ है, क्योंकि एक तरफ कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते जा रहे हैं तो दूसरी तरफ कोरोना से होने वाली मौतें भी रिकॉर्ड तोड़ रही हैं। लेकिन इससे भी बड़ी समस्या अस्पतालों की गैर जिम्मेदाराना हरकतों से आ रही है। जी हां, महामारी के इस दौर में भी स्वास्थ्य विभाग लापरवाही की अपनी अदालत नहीं छोड़ रहा है। इस बार स्वास्थ्य विभाग से ऐसा कारनामा हो गया जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दरअसल फतेहाबाद के नागरिक अस्पताल में बने शवगृह से एक मृत शरीर ही गायब हो गया। जब इस मामले का पता अस्पताल प्रशासन को चला तो उनके होश उड़ गए। बता दें कि इस मामले का खुलासा तब हुआ जब कोरोना के कारण मौत का शिकार हुए बासठ साल के व्यक्ति का शव उनके परिजन लेने अस्पताल पहुंचे। शवगृह में से जब वह शव लेने गए तो पता चला कि उनके परिजन का तो वहां शव ही नहीं है।
मेरे मामा जी श्रवण भाटिया जी सात आठ दिन से सिविल हॉस्पिटल में एडमिट है जी। तो इन्होंने रख रखा था, अपने केयर में रख रखा था। कल हमारे को पता लगा है जी, एज पर डॉक्टर के उसके छः बज के पच्चीस मिनट में मेरे मामा जी की डेथ हो गई है। हम आए हैं जी, मेरी मामी जी भी स्टाफ में है, सिविल हॉस्पिटल में नर्स हैं, ये भी रात को नाइट ड्यूटी में आए हैं। तो हमारे को दोनों को, मेरे को भी ये जवाब दिया गया है, मेरी मामी जो नर्स है उनको भी जवाब दिया है कि डेथ हो गई है और हमने मुर्दा घर में लाश रख दी है वहाँ से। तो मैंने कहा जी मेरे को कोई कागज़ कुगज कोई भी जो उनका बैग है, कहते जी हमारी नाइट ड्यूटी चेंज हो गई है, कल सुबह आप आ जाना, आपको डेड बॉडी दे देंगे। सुबह नौ बजे से मेरा भाई बिगड़ से आ गया जी, वो खड़ा है। तो यही जवाब दिया जा रहा है कि हमारे पास एक एम्बुलेंस है, वो गई हुई है, जब आएगी आपकी डेड बॉडी रखवा देंगे और जहाँ संस्कार होता है वहाँ पर आपको चले जाना आप। दो दिन पहले मेरी मामी जी की, इनकी वाइफ की भी डेथ हुई है, तो हम गए हैं। तो शाम को जब एम्बुलेंस आई है तो इन्होंने कहा जी हमारे पास डेड बॉडी नहीं है। मेरे भाई ने अंदर जाके मोर्चरी के अंदर, शवगृह के अंदर जाके चेक करी है। उस टाइम जी दो डेथ आज सुबह हुई हैं, एक एक्सीडेंटल की जेंट्स की थी और दो डेड बॉडी और पड़ी है, एक लेडीज़ की एक जेंट्स की। और मेरे भाई ने चेक करी है, उसमें नहीं है। उसके बाद हम आए हैं जी, मैंने खुद अच्छी तरह से जाके चेक करा, शक्ल देखी है एक एक मिनट में, उसमें से कोई डेड बॉडी नहीं है। और एम्बुलेंस वालों से बात करी है, कहते जी कि रात के, के बॉडी आ गई है, लेकिन हम आज सुबह एक ही लेडीज़ की बॉडी लेके गए, हम और कोई बॉडी नहीं लेके गए। तो प्रशासन की लापरवाही की वजह से अब शाम को कितना टाइम हो गया मैंने नहीं देखा, लेकिन हमें अभी तक कोई जवाब नहीं दे रहा। हमारे परिजन की डेड बॉडी नहीं मिल रही, जो कि एक आम नागरिक और सभी के साथ की बहुत वो है कि अगर यहाँ पर इस महामारी के टाइम में अगर डेथ बहुत ज़्यादा होती है, भगवान ना करे सारे सही रहें, लेकिन इतनी सारी डेथ में कोई बात नहीं, एक आधी बॉडी इधर उधर होगी तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डेथ ही दो हो रही हैं और उसमें ही अगर आप परिजन को आप डेड बॉडी नहीं दे पा रहे, कहाँ ले गए, तो ये प्रशासन की बहुत बड़ी लापरवाही है।
परिजनों के शोर मचाने पर अस्पताल प्रशासन की नींद टूटी और आनन फानन में जांच शुरू की गई और जांच में पता चला कि उनका शव तो बीते दिन ही कोई और ले गया है। फिलहाल ये मामला तो सुलझ गया है और परिजन भी संतुष्ट हो गए हैं, लेकिन यह पूरा घटनाक्रम अस्पताल प्रशासन पर बड़ा सवाल छोड़ गया है। क्या लापरवाही की हद ये भी हो सकती है? The Masla के लिए फतेहाबाद से राजेश भांभू की रिपोर्ट।